नमस्ते व्यूवर्स, मैं सोनू भाई MB Creation surat से। उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज का वीडियो बहुत स्पेशल रहेगा, साड़ियों का वीडियो रहने वाला है ये, और इसके अंदर नाइन्टी नाइन रुपीज़, निन्यानवे रुपए की साड़ियां दिखाने वाला हूं आपको। फर्स्ट टाइम ये लेके आया हूं और 99 बोल रहा हूं, मतलब दूंगा भी। और साथ में निन्यानवे रुपए वाली साड़ियों की एक इतनी ज़बरदस्त ट्रिक बताऊंगा जो आपके शहरों के अंदर या किसी भी शहर के अंदर बड़े-बड़े जो शोरूम वाले होते हैं, बड़े-बड़े दुकानदार होते हैं, रिटेल, रिटेल वाले, वो लोग भी इस ट्रिक को अप्लाई करते हैं और अप्लाई करने के बाद उनका व्यापार 4 गुना बढ़ा हुआ रहता है। तो यही ट्रिक मैं आपको भी बताऊंगा, अच्छे से बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा पूरी कि आप इन साड़ियों का इस्तेमाल करके अपनी दुकान पे ग्राहक की भीड़ कैसे लगा सकते हैं। दूसरी चीज, आप जो व्यापार आप कर रहे हैं अभी तक, जो भी आप, अगर आपकी साड़ियों की दुकान पहले से चालू है या कपड़े का, जरूरी नहीं है साड़ी, ये कोई भी चीज में आप अप्लाई कर सकते हो। कुर्ती सेल कर रहे हो तो कुर्ती में भी, सूट कर रहे हो तो सूट में भी। लेकिन आज अपन साड़ी की स्पेशल बात करेंगे, क्योंकि डिजाइनें भी मैं आपको दिखाऊंगा 99 की, बढ़िया डिजाइन है जो रेगुलर आप सेल भी कर सकते हो और उसका इस्तेमाल करके व्यापार कैसे बढ़ा सकते हो, दुकान पे ग्राहक कैसे ज्यादा बुला सकते हो। और जो व्यापार आप ऑलरेडी कर रहे हैं, जितना काम आप मंथली सेल कर रहे हैं या फिर दिन की जितनी सेल कर रहे हैं, उसमें वो एक ट्रिक अपनाने से साइड के अंदर आप महीने का 40 से पचास हजार रुपया कैसे बना सकते हो और अपनी दुकान का नाम कैसे कर सकते हो, ये चीज बताऊंगा। इससे आपको डेफिनेटली फायदा मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखना। और ये ट्रिक मतलब ये कोई चालू चिल्ले ट्रिक नहीं है, ऐसा ही नहीं है कि टाइम पास करने के लिए नहीं बना रहा हूं, ये चीज बता रहा हूं। ओरिजिनलिटी अगर यूज करोगे अपनी दुकान के अंदर, इसका रिजल्ट तुरंत दिखने को मिलेगा आपको। और देखोगे भी ऐसा रिजल्ट कि पाँच पचास पैसे भी कमाओगे, दुकान की रेपुटेशन भी बनेगी, प्लस साथ में ग्राहक इतने जुड़ेंगे ना आपसे कि आप खुद नहीं संभाल पाओगे उनको। चलिए फिर वीडियो भी स्टार्ट करते हैं। साथ में आपको मैं डिजाइनें कुछ जो ये सीजन में ब्राइडल की डिजाइनें भी चलती है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो शुरू करते हैं। अब जैसा आपने मैंने आपको बताया था कि निन्यानवे रुपए वाली साड़ियों की ज़बरदस्त ट्रिक आपको मैं बताता हूँ, तो बात अपना जो मेन मुद्दा है वो स्टार्ट करते हैं कि कैसे आप, आप अपने व्यापार को बढ़ा सकते हो इस चीज़ से कि नाइन्टी, देखिए कहीं से भी जब आप परचेस करते हैं, बड़े से बड़ा शोरूम होता है आपकी सिटी के अंदर, तो उनकी एक स्पेशलिटी होती है हमेशा कि एक आइटम पे किसी पे पकड़ अपनी मजबूत बनाते हैं। वो मजबूत मतलब उस पे मुझे कमाना भी बहुत कम है, लेकिन इस स्टाइल में कमाना है कि कस्टमर्स उसको देख के मेरी दुकान में एंट्री करे, एंट्री करे और जो एक 10% माल की वजह से बाकी सारा 90% माल मेरा बिक जाए और कस्टमर सेटिस्फाइड भी रहे। क्योंकि अंदर आया हुआ कस्टमर क्या है ना, आपने डिस्प्ले में बहुत चीजें लगा रखी है तो देख के कोई एक चीज अंदर आया, लेकिन अंदर आने के बाद में उसको हजारों चीजें सामने दिख रही है, 100 चीजें सामने दिख रही है, तो वो आपकी दुकान की तरफ अट्रैक्ट भी हो जाता है, बैठ भी जाता है, खरीद भी लेता है और आपकी जो कस्टमर पटाने की जो थ्योरी होती है वो सक्सेस हो जाती है। ठीक है, आप कोई गलत तो कर नहीं रहे हो, आप ये बिजनेस का एक ट्रिक है जो अपना रहे हो खाली। अब ये ट्रिक के बारे में बात करते हैं कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसको। सबसे पहले देखिए, आप अगर नया चालू कर रहे हैं या फिर ऑलरेडी अगर आपका व्यापार चालू है साड़ी का, तो आप 99 की जो मैं साड़ियां आपको दिखाने वाला हूं, ये साड़ियों का अगर आपका बजट ठीक ठाक है तो एक सपोज करें कि आपको कम से कम 100, 150, 200 साड़ी आपको अपनी दुकान में रखनी है। ठीक है, अब आपने ये दुकान, दुकान में साड़ी रखी, उसके अंदर मिक्स डिजाइन आती है और ब्लाउज के साथ आएगी। जो मैं बता रहा हूँ वो कचरा पट्टी वाली साड़ी नहीं है, नॉर्मल आपको 99 के हिसाब से, क्योंकि इसमें मैंने मेरी कमाई कोई खास जोड़ी नहीं है बिल्कुल भी। ये सिर्फ एक, एक तरीके से है कि अगर आप अप्लाई करते हो तो इसका रिजल्ट आपको दिखेगा हाथों हाथ। तो 99 वाली साड़ियों की 100, 150, 200 आपके बजट के हिसाब से आप ऐड करें। देखो पूरा व्यापार पूरा व्यापार सिर्फ इन साड़ियों से नहीं चलेगा, ये मैं फिर बोल रहा हूं आपको, पूरा व्यापार इन साड़ियों से, खाली इन साड़ियों से नहीं चलेगा। आपको माल दूसरा रखना पड़ेगा। एक 10% अमाउंट बता रहा हूं मैं आपको, 10 से 20% अमाउंट इन पे आप इन्वेस्ट करो। इन्वेस्ट करके एक दुकान के अंदर अपने कहीं पे भी एक आपने काउंटर बना दिया छोटा, या फिर कोई टेबल पे आपने लगा दिया, या फिर कैसे भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट करके रख दी सारी साड़ियां। और उसको लगाना कैसे पता है, एक एक साड़ी नहीं बेचनी है, उसको बेचना अपन ने 99 रुपए की है, चार साड़ी आपको कितने में पड़ रही है, तीन सौ छियानवे रुपए में। ठीक है, आपको 500 रुपए में चार साड़ी लगानी है, 500 रुपए में चार साड़ी लगानी है। छोटा सा एक बैनर बनाना है जो तो आपकी दुकान के बाहर लगेगा कि 500 रुपए में चार साड़ियां। खत्म हो जाता है किस्सा। जो भी उस मार्केट में उसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दो उस चीज को कि भाई पांच सौ रुपए में चार सौ, चार साड़ियां आपको मिलने वाली है, उसको थोड़ा हाईलाइट करो, बाहर से दिखना चाहिए कस्टमर्स को। जो मार्केट में अगर आपकी दुकान है, मार्केट में पता होना चाहिए, घूमते चलते फिरते हो वो चीज दिखनी चाहिए कि भाई इस दुकान पे ये बैनर लगा हुआ है। तो वो ये ट्रिक अपना के देख लेना एक बार, इसका रिजल्ट आपको दिखेगा हाथों हाथ। अब पाँच सौ में चार साड़ी आप दे रहे हो, आपको लगेगा कि यार मैंने तो एक साड़ी पे कितना कमाया, पच्चीस। तो ये सोच अपने दिमाग से निकालनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आप ये मत सोचो कि आपने चार साड़ी बेची है क्या, आप सिर्फ ये सोचो कि आपने चार सौ रुपए की एक साड़ी खरीदी है जो पांच सौ रुपए में बिक, बिक रही है, आप पर साड़ी के ऊपर सौ रुपए कमा रहे हो। अब कहने को एक एक साड़ी अगर बेचने जाओगे तो ज्यादा कस्टमर आपको चाहिए होंगे, ठीक है, नहीं तो कोई एक कस्टमर आएगा वो चार साड़ी लेके जाएगा।
बेनिफिट कितना अपने को? पच्चीस परसेंट ही मिला उस पर, ठीक है भाई। चार सौ का पच्चीस परसेंट सौ रुपया हो गया, तो पाँच सौ रुपये में अपन ने बेच दी चार साड़ियाँ, तो अपने को पच्चीस परसेंट ही मिला, लेकिन वो पच्चीस परसेंट उस कस्टमर को आपके अंदर तक लेके आया, दस कस्टमर और लेके आएगा और उसमें से छांट के माल भी ले जाएगा, और प्लस आपके पास में जो दूसरा माल है उसमें से आपको वो अपनी असली परचेजिंग जो होगी वो उसमें से करके जाएगा वो। और ये बेस्ट ट्रिक है, बेस्ट हर कोई अपनाता है, बड़े से बड़े दुकानदार को देख लेना, सबके तरीके हालांकि अलग होते हैं, कोई पाँच सौ में चार दे रहा है, कोई तीन सौ में दो दे रहा है, इस टाइप की ट्रिकें होती है। तो आप ये चीज़ बिल्कुल अप्लाई करें और आज ही अप्लाई करें, क्योंकि सीजन का जो टाइम रहता है ना, इसमें देखो कस्टमर्स अंदर आते हैं, आप उनको बताते हैं ना कि भाई ये भी ऑफर हमारे पास में है, पाँच सौ के अंदर चार साड़ी रखी है, आप कोई भी चार साड़ी इसमें से ले सकते हो। ये परमानेंट चलाना अपने को बारह महीने चलानी है ये चीज़। मतलब आप साड़ियों का जैसे ही वो खत्म होने लगे, आप सौ पचास साड़ी और मंगाओ, उसमें डालो, सौ पचास और मंगाओ, वो चीज़ कमाई के लिए नहीं है, ये ध्यान रखना। उसमें से अगर आप कमाई ढूंढोगे कि मेरे को बहुत ज़्यादा कमाई, वो बिक भी रही है तो आपको उसी रेट में बेचनी है। वो फुल बिक रही है, बहुत ग्राहक आ रहे हैं उसके पीछे लेने के लिए भी, हर कोई ले रहा है। देखिए जो कम रेट की डेली वेयर की साड़ियाँ जिनको चाहिए होती है वो लेडीज़ वगैरह लेते हैं, तो वो पाँच सौ रुपये में चार ले जाएंगी ना साड़ियाँ, ले ही जाते हैं इजीली, छांट के अपनी चॉइस से ले जाते हैं। ये बहुत ईजी हो जाता है उनके लिए भी चॉइस करना। तो ये चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें कि उसमें अपने को कमाई का जरिया नहीं देखना है ज़्यादा, अपन पच्चीस परसेंट कमा रहे हैं, इनफ है, बाकी माल बिक जाएगा आपका उसकी वजह से, वो दस परसेंट माल बाकी का आपका नब्बे परसेंट माल बिकवा देगा। ये मेरी गारंटी है आपसे, आप खुद देख लेंगे आपके बिजनेस के अंदर कि कितना बदलाव आ गया इस चीज़ से। तो ये चीज़ आज ही अप्लाई करें और बारह महीने वो एक चीज़ तो अपने को रखनी रखनी है कि भाई आपका जो चल रहा है साइड में वो चल रहा है, उसमें चाहे हैवी वाली दस साड़ी दिन की बिक्री है, चाहे पचास साड़ी दिन की बिक्री है, चाहे दो साड़ी दिन की बिक्री है, लेकिन वो प्रोग्राम अपने को सेट बारह महीने रखना है, चौबीस घंटे रखना है हमेशा। तो आपका इतना बढ़िया सेटअप उस इस खाली एक ट्रिक से हो जाएगा कि आप खुद अंदाजा नहीं लगा पाओगे इस चीज़ का। तो ये ट्रिक बनाओ। अब कुछ डिज़ाइनें मैं आपको बता देता हूँ आपको। देखो आप अलग-अलग तरीके से कर सकते हो, जैसे मैंने पाँच सौ की चार साड़ी बताई, तो ये थोड़ा इजी वे है। इजी वे इसलिए है कि एक साथ आपकी चार साड़ियाँ निकल जाएगी। कोई एक कस्टमर आएगा, सौ साड़ी निकालने के लिए आपको सौ कस्टमर नहीं चाहिए, सिर्फ पच्चीस कस्टमर होते हैं, वो आपकी सौ साड़ी निकाल देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ कर सकते हैं। अब जैसे देखिए डिज़ाइन इसमें आपको मिक्स मिलने वाली है, इस टाइप की ये सारी प्रिंटेड डिज़ाइन आएगी। अब हर एरिया के अंदर कम रेट की साड़ियाँ तो मांगते ही मांगते हैं कस्टमर, हर एरिया के अंदर कि भैया वो डेढ़ सौ वाली दो सौ वाली साड़ी दो, तो वो होती क्या है आखिर, यही सब साड़ियाँ तो होती है। लेकिन अगर आपको पैर मजबूत करने हैं, पकड़ मजबूत बनवानी है, तो सिंपल सी बात है कि कुछ इस टाइप की ट्रिक अपने को सेट करके रखनी पड़ेगी, जिससे कस्टमर्स की आवक बहुत बढ़ेगी, अपनी दुकान पे आवाजाही बढ़ेगी। तो सिंपल सी बात है, चाहे वो सौ रुपए की साड़ी लेके जा रहे हैं आपसे, लेकिन जो बाहर जो खड़ा है ना उसको क्या लगेगा कि यार इसकी दुकान में कुछ स्पेशल मिलता है, बहुत भीड़ लगी हुई है। यहीं से बदलाव आता है व्यापार के अंदर कि जो दिखता है वही बिकता है। ये यहाँ पे ये कहावत सेट होती है, ध्यान रखो। तो ये चीज़ को बिल्कुल अप्लाई। ये देखिए डिज़ाइन है आपको, जो सारी मिक्स डिज़ाइन आएगी, इसमें कोई कलर रेंज वगैरह नहीं आता है, मिक्स डिज़ाइन आएगी। 99 रुपये में आपको मिलने वाली है। जितने पीस आप लोगे उतनी ही डिज़ाइन आएगी इसमें अलग अलग टाइप की, और ब्लाउज के साथ आएगा, चालू चिलर नहीं है, बिना ब्लाउज वाला, ब्लाउज के साथ में आपको मिलने वाली है। तो आप ऑर्डर भी कर सकते हैं, यहाँ आके परचेज भी कर सकते हैं, और अपने बिजनेस के अंदर इस चीज़ को अप्लाई ज़रूर करें। रिजल्ट देखें आप खुद। देखिए हमेशा किसी व्यापार का एक, अपने व्यापार का एक नियम कायदा होता है, वो ये देखिए इस टाइप से डिफरेंट डिज़ाइन डिफरेंट कलर बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। व्यापार का एक नियम कायदा होता है हमेशा कि 15 से 20% माल कपड़े के अंदर स्पेशली 15 से 20% माल जो होता है ना, उसको सिर्फ एक ग्राहक को अट्रैक्ट करने के लिए अपने पास में होना चाहिए वो चीज़। और वो ये जो मैंने बताया ना, वो यही चीज़ है कि आप इस चीज़ को अप्लाई कर लें और जितना जल्दी हो सके उतना अप्लाई करें। कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आपने देखा हो वैसे भी डेड स्टॉक चला जाता है थोड़ा बहुत माल, तो उससे बढ़िया ये वाली ट्रिक अपनाओ और इतना बेनिफिट मिलेगा आपको कि आप खुद देखोगे यार। ये बेस्ट ट्रिक है, हल्के में मत लेना इस चीज़ को, कहने सुनने में नॉर्मल लगती होगी ये, लेकिन जब आप अप्लाई करेंगे ना इस चीज़ को, देखिए अपना अपना लेवल खुद को बनाना पड़ता है कि आप उस चीज़ को कितना हाईलाइट कर रहे हैं, कितने कस्टमर्स तक पहुंचा रहे हैं ये बात, बाहर से आपकी दुकान पे ये चीज़ दिख रही है नहीं दिख रही है, तो ये चीज़ें थोड़ी सी हाईलाइट करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको रिजल्ट दिखेगा। ठीक है, अब खाली आपने अंदर रख लिया, किसी को कुछ पता ही नहीं है बाहर, तो कैसे होगा वो। अब नई दुकान आप खोल रहे हो, किसी से कंपटीशन करना है, मार्केट में बड़े बड़े धुरंधर बैठे हैं, तो अपने वो टिकने देंगे वो हैं? अपन लाख पचास हज़ार रुपया लगा के खोल रहे हैं, कुछ भी लाख दो लाख रुपया लगा के खोल रहे हैं दुकान, वो बीस बीस पचास पचास लाख रुपया लगा के खोले हुए बैठे हैं ऑलरेडी, सेटअप है पूरा, ग्राहक भी सेटअप है। अब उनसे कंपटीशन अगर करना है अपने को तो कुछ तो हटके कुछ करना पड़ेगा। तो यही वो चीज़ें होती है जिनसे आप ग्राहक को अट्रैक्ट कर सकते हो, क्योंकि माल तो आपके पास भी अंदर वही है जो उनके पास में है। फर्क कितना है? फर्क इतना ही है खाली कि उनके पास वो बिना बुलाए जा रहे हैं और आपके पास में अंदर नहीं आ रहे, अंदर आने के बाद तो आपसे भी परचेस कर लेंगे। तो ये चीज़ें थोड़ी सी अपनाओ, ग्राहक को अंदर बुलाओ, अंदर इन्हीं सब ट्रिक की वजह से आता है कस्टमर, वो आएगा, आप कुछ गलत उसको दे नहीं रहे हो, जो रेट में जो आपके पास माल है सामने वाले को समझ में आता है तो आप दो उसको माल और व्यापार करो। कुछ ब्राइडल साड़ियाँ जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, इस टाइप के कॉन्सेप्ट जब भी आप विजिट करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे मिलेंगे। ये देखिए इसका जो बॉर्डर आप देख रहे हैं वो हैवी मोती वर्क है, प्लस आपको जरी का काम भी दिखेगा, प्लस डायमंड हैवी वर्क किए हुए। ये देखिए साड़ी का पूरा गेटअप आप देखेंगे, बहुत खूबसूरत साड़ी आपको दिखेगी ये।
हैवी साड़ी है, पूरा दुल्हन साड़ी में भी यूज़ होती है ये, और भी दुल्हन की डिज़ाइन है बहुत सारी है मेरे पास में, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और साड़ी का वज़न है ना, एक साड़ी का वज़न पाँच से सात किलो तक का हो जाता है, इतनी वेट वाली साड़ी होती है। और एक चीज़ ये देख लीजिए आप, जैसे ये भी पूरा कट वर्क बॉर्डर में आपको दिखेगा। कलर रेंज इसमें बहुत मिल जाएगी आपको दुल्हन के लिए, अगर स्पेशली रेड आपको चाहिए तो भी मिल जाएगा। प्लस थोड़ा कम वर्क, थोड़ा ज़्यादा वर्क, इससे भी ये सब मैं मीडियम वाली दिखा रहा हूँ आपको। और सारी चीज़ें मिल जाएगी, थोड़ा कम चाहिए कम भी मिल जाएगी, इससे भी हैवी चाहिए वो भी मिल जाएगी। ब्राइडल में मेरे पास में ढाई से तीन हज़ार तक रुपये तक की रेंज है, तो वो आप आके कभी भी परचेस कर सकते हो। साड़ियों में आपको कलेक्शन ए वन मिल जाएगा। ये चीज़ देखिए, ये जाल वर्क में आपको दिखेगी पूरी साड़ी, यानी फोर साइड इसका बॉर्डर रहेगा, हैवी डायमंड का काम है पूरा। ये देखिए पूरा डायमंड का काम और जरी का पूरा काम है, जाल वर्क पूरी साड़ी पे आपको हैवी डायमंड और मोती वर्क का काम रहेगा। ये देखिए क्लासिक चीज़ें हैं, इनको आप अपने बिजनेस में अप्लाई कर सकते हो। प्लस जैसा अभी सीज़न आने वाला है, सीज़न के हिसाब से बहुत सी साड़ियाँ इसी टाइप की चलती है। और भी ब्राइडल में जैसे मैं आपको एक ऊपर ऊपर से एक लुक दे देता हूँ कि किस टाइप से ब्राइडल की साड़ियाँ रहती है। ये सारी मेरे पास में जैसे पाँच सौ रुपये से ऊपर की अगर बात करो तो पाँच सौ रुपये से ऊपर ब्राइडल के अंदर मेरे पास में कम से कम पाँच सौ से छः सौ डिज़ाइन है, एनी टाइम रेडी रहती है। पूरा कलेक्शन उसी का है, सिर्फ सैंपल है, सिर्फ सैंपल है। और अलग-अलग टाइप के कॉन्सेप्ट, अलग-अलग टाइप की डिज़ाइन है, सिंपल सोबर, कम वर्क, ज़्यादा वर्क, हैवी डिज़ाइनर वर्क, ये इतने सारे फैब्रिक आपको देखने को मिलेंगे साड़ी के अंदर। ये सारे फैब्रिक है, जो जितने भी फैब्रिक पे साड़ियाँ बनती है वो सब फैब्रिक भी आपको इतने सारे यहाँ पे अवेलेबल मिलेंगे। तो जब भी आप साड़ी का काम स्टार्ट करते हैं वो ट्रिक भी अपनाएं, वो चालू करें। और बाकी ये जो भी कलेक्शन है वो यहाँ आप विजिट करके देख सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.